नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो में एक ऐसे केस के बारे में जानेंगे। एक तरफ आपको लगेगा कि ये जो औरत है shabnam, इसने ऐसा घिनौना काम किया है जिससे कैपिटल पनिशमेंट, मृत्यु से कम कोई सजा नहीं होनी चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ आपको लगेगा कि इसका एक बच्चा है 12 साल का जो कि अपील कर रहा है राष्ट्रपति से कि उसकी मां को बचा लिया जाए। तो हो सकता है कि यहां पर कई लोगों को लगे कि शायद उसको सजा नहीं होनी चाहिए। तो यहां पर आप देख सकते हो कि UP teacher who killed her family may be India's first women to be hanged in 70 years. मुझे भी इसके बारे में पता तो नहीं था, लेकिन जब मैंने इसके बारे में पढ़ा तो पता चला कि स्वतंत्र भारत के इतिहास में जो shabnam है वो पहली महिला हो सकती है जिसको यहां पर हैंग किया जा सकता है। तो उसको डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली ये पूरा मामला है क्या, 2008 से ये पूरा चलता आ रहा है, तो काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ लैब के लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस केस के ऊपर तो मैं आऊंगा, उसके पहले मैं चाहता हूं कि हम सबको इसके बारे में डेफिनेटली पता होना चाहिए। आपको पता है कि हमारे संविधान के अंदर जो फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं उसमें आपने देखा होगा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट राइट है आर्टिकल 21, जिसको नॉर्मली हम राइट टू लाइफ के नाम से जानते हैं। राइट टू लाइफ के अंदर इसमें आप देखोगे तो दो मेन चीज आपको देखने को मिलती है, एक है प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ और दूसरा है पर्सनल लिबर्टी। तो बेसिकली यहां पर स्टेट के खिलाफ है ये, मतलब कि स्टेट से यहां पर जो सिटीजन्स हैं उनको प्रोटेक्शन मिलना चाहिए, प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ मिलना चाहिए और पर्सनल लिबर्टी मिलनी चाहिए। लेकिन ये एक्सट्रीम नहीं होता है, ध्यान रखिएगा, हर एक राइट्स के ऊपर कुछ ना कुछ पाबंदी लगाई जा सकती है। सेम इसी प्रकार से आर्टिकल 21 के अंदर आप यहां पर देख सकते हो लिखा हुआ है except according to procedure established by law, और हमारे कानून के अंदर जो कैपिटल पनिशमेंट है वो अभी भी है। तो यहां पर हमारे पार्लियामेंट ने कानून बनाया हुआ है कि मृत्यु की सजा हमारे देश के अंदर हो सकती है, और इसीलिए ये जब हम बात करते हैं राइट टू लाइफ तो यहां पर इसका मतलब ये नहीं हुआ कि आप कुछ भी कर लो और आपके पास राइट टू लाइफ होगा। यहां पर अगर कानून है कैपिटल पनिशमेंट से रिलेटेड तो आपको सजा हो सकती है। तो ये थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहता था। अब हम देखते हैं दोस्तों यहां पर हुआ क्या है। तो बेसिकली यहां पर यह न्यूज वापस से इसलिए सामने आया है कि ये जो औरत है shabnam, इसके ऊपर केस चल रहा है पिछले काफी समय से। तो यहां पर आपने देखा होगा जब किसी पर्सन को कैपिटल पनिशमेंट सुनाया जाता है, हैंगिंग की सजा सुनाई जाती है, तो यहां पर वो मर्सी प्लिया भेजता है प्रेसिडेंट के पास, गवर्नर के पास, बाकी जगह। तो जो आखिरी मर्सी प्लिया था जो कि प्रेसिडेंट के पास था, उसको प्रेसिडेंट ने रिजेक्ट कर दिया है। अब इसको देखते हुए उसका एक बच्चा है 12 साल का, उसने प्रेसिडेंट से यहां पर गुहार की है। आप देख सकते हो एटीन्थ ऑफ फरवरी की बात है, यहां पर उसका जो बच्चा है वो यहां पर मीडिया में आकर स्टेटमेंट भी दे रहा था और उसने अपील किया प्रेसिडेंट से कि उसकी मां को यहां पर फॉरगिव कर दिया जाए, उसको माफ कर दिया जाए।
और अगर ऐसा नहीं होता है तो she will definitely become independent India's first women to be hanged. अब ये देखने वाली बात होगी क्योंकि ध्यान रखना है कि आखिरी जो मर्सी प्लिया था वो रिजेक्ट हो चुका है, तो कभी भी डेथ वारंट आ सकता है। एग्जैक्टली अभी कौन सा डेट होगा वो किसी को नहीं पता, लेकिन डेथ वारंट कभी भी आ सकता है और इसीलिए वापस ये पूरा मुद्दा जो है वो न्यूज में आ गया है। यहां पर आप देख सकते हो हमारे देश के अंदर सिर्फ एक जेल है जहां पर वुमेन के लिए हैंग करने की सुविधा रखी गई है और वो है आपका मथुरा के अंदर। तो यहां पर आप देख सकते हो मथुरा के अंदर सिर्फ एक जेल है और ये मैं बता दूं 1870 में ब्रिटिशर्स ने यहां पर इसको बनाया था। अब जाहिर सी बात है पिछले 70 वर्ष में तो इसका यूज हुआ ही नहीं है independent India में, क्योंकि किसी भी महिला को यहां पर हैंग नहीं किया गया है। तो जो हालत है अगर आप देखोगे तो बहुत ही ज्यादा जर्जर है, मतलब कि वहां पर सिचुएशन अच्छा नहीं है। इसी को देखते हुए आपको याद होगा 2000 दिसंबर 2012 का जो केस था दिल्ली गैंगरेप का, निर्भया वाला, उसमें जिस पर्सन ने हैंग किया था आरोपियों को, पवन कुमार, उन्होंने क्या किया, वो विजिट किए ये मथुरा वाले जेल, वहां पर देखे ताकि सारी सुविधा जो हैंग करने की है क्या वो है कि नहीं, तो इसलिए भी ये पूरा न्यूज में चल रहा था। तो देखिए अब हम थोड़ा सा इस पूरे केस के बारे में जानते हैं, ये है क्या, इसको हम I am sure कि आप सब, सब इसके बारे में जानना चाहते होंगे। तो यहां पर यह केस आता है 2008 का, अप्रैल महीने का 2008 का यह केस आता है। इसमें क्या है कि जो shabnam, जो औरत है जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं, उसका एक लवर था सलीम, ठीक है, अभी भी है, उसका जो लवर है सलीम, इन दोनों को यहां पर मौत की सजा सुनाई गई है। यहां पर दोनों को कैपिटल पनिशमेंट की सजा सुनाई गई है। क्यों? क्योंकि वो कन्विक्ट हो चुके हैं for killing 7 members of their own family. अपने परिवार के, खुद के परिवार के 7 मेंबर्स को उन्होंने मारा। और कौन सा परिवार? shabnam का जो परिवार है उनके 7 मेंबर्स। आप यहां पर सभी के नाम देख सकते हो, उनके मदर हैं, फादर हैं, अपने भाई, माता पिता, सबको यहां पर मार दिया। सिर्फ यही नहीं, उसका जो एक नीस था, मतलब भतीजा आप कह सकते हो, छोटा सा 10 महीने का भतीजा था, जिसका नाम आप देख सकते हो यहां पर अर्श, अर्श, ये बच्चे को भी यहां पर मार दिया। तो बेसिकली मैं आपको बता दूं, जो shabnam है वो उत्तर प्रदेश के अंदर आप देखोगे तो जो amroha डिस्ट्रिक्ट है वहां पर आ, आ, वो रहती थी। यहां पर सैफी मुस्लिम कम्युनिटी से बिलोंग करती थी जो shabnam है, और she was post graduate in 2 subject, तो वो पढ़ी लिखी थी, काफी हद तक पढ़ी लिखी थी, और she was also शिक्षा मित्र, मतलब गवर्नमेंट स्कूल टीचर भी वो रह चुकी थी। लेकिन उसकी जो फैमिली है, shabnam की जो फैमिली है, वो यहां पर नहीं चाहती थी कि जो उसका रिलेशनशिप है सलीम के साथ। सलीम भी क्या है कि उसका जो घर था वहां पर amroha डिस्ट्रिक्ट में, उसका जो घर था उसके बाहर ही यहां पर जो है लकड़ी काटता था, वुड सोइंग लकड़ी काटता था उसके बाहर, और वो 6th drop out था, वो कम पढ़ा लिखा था, लेकिन shabnam काफी पढ़ी लिखी थी। और ये जो सलीम है वो पठान कम्युनिटी से बिलोंग करता था। तो यहां पर जो shabnam की फैमिली है वो नहीं चाहती थी कि सलीम के साथ उसका कोई भी रिलेशन नहीं ना रहे। अब इन सारी चीजों को देखते हुए मे भी हो सकता है दोनों ने डिसाइड किया होगा। और वो रात थी फोर्टीन्थ फिफ्टींथ अप्रैल, 14 और 15 की रात थी, जिसमें यहां पर बताया गया पुलिस के द्वारा कि सबसे पहले उन्होंने क्या किया कि shabnam की जो फैमिली मेंबर्स हैं उसमें से 6 फैमिली मेंबर्स को बेहोश कर दिया। बेहोश करने के बाद सभी के गले को यहां पर काट दिया गया अ, अ, सलीम के द्वारा। और अ, जो उसकी पत्नी थी shabnam, उसने क्या किया हुआ था, बाल से उसको पकड़ा हुआ था। तो इस तरह का चीज हुआ। और बाकी, और जो सेवेंथ मेंबर है, आपको मैंने बताया 10 महीने का जो बच्चा था, अ, उसके भी गले को थ्रॉटल कर दिया गया। तो ये 7 मेंबर्स को यहां पर उन्होंने मार दिया। और उसके 5 दिन के बाद उन दोनों को अरेस्ट किया जाता है। जब वो अरेस्ट किए जाते हैं तो दोनों की उम्र करीब ट्वेंटीज में होती है। और उस समय मैं बता दूं कि ये अप्रैल, अप्रैल 2008 का मामला था। और उस समय shabnam क्या थी, वो प्रेग्नेंट थी 7 वीक्स। और उसी साल दिसंबर के महीने में उसने यहां पर अपने बच्चे को जन्म दिया था जिसका नाम है ताज। और इसी ताज, ये जो बच्चा है जो कि आज 12 साल का हो गया है, क्योंकि 2008 दिसंबर में उसका जन्म हुआ था और आज करीब वो 12 साल का हो गया है, तो वही गुहार लगा रहा है प्रेसिडेंट से कि उसकी मां को यहां पर, अ, माफ कर दिया जाए। और 2010 में आप देख सकते हो फाइनली जब पूरा केस चल रहा था तो amroha सेशन कोर्ट ने यहां पर डेथ की सजा सुना दी। 2 साल के अंदर उन दोनों को स-, अ, डेथ की सजा सुना दी। फिर ये मामला हाई कोर्ट के आगे, क्योंकि आपको पता होगा कि कोई भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जब स-, सजा सुनाता है डेथ का तो तुरंत डेथ नहीं दिया जाता है, उसका मामला डेफिनेटली हाई कोर्ट ही जाता है, बिना हाई कोर्ट के कंफर्मेशन के डेथ की सजा नहीं हो सकती है। तो 2013 में इलाहाबाद के हाई कोर्ट ने भी ये सजा सुना दी। लेकिन यूजुअली इसमें भी क्या होता है कि इलाहाबाद कोई भी हाई कोर्ट ये नहीं चाहेगा कि उसके द्वारा दिया गया वो जो फैसला है उसमें यहां पर, अ, कैपिटल पनिशमेंट दिया जाए, वो डेफिनेटली जो मामला है वो supreme court चला जाता है। तो 2015 में भी supreme court का फैसला आया और supreme court ने कह दिया कि ये जो डेथ की सजा है वो ठीक है, मतलब कि इन दोनों को डेथ की सजा फाइनली 2015 में supreme court के द्वारा भी सुना दिया गया। लेकिन 10 दिन के अंदर ही यहां पर क्या किया, जो supreme court है उसने डेथ वारंट पर स्टे लगा दिया, क्योंकि जब डेथ की सजा सुनाई जाती है, मौत की सजा, तो यहां पर डेथ वारंट निकलता है, उसके बाद उनको हैंग किया जाता है। लेकिन 10 दिन के अंदर यहां पर डेथ वारंट के ऊपर स्टे लगा दिया गया कि अभी के लिए नहीं होगा, जो भी मर्सी प्लिया है, पिटीशन है, वो डाल सकते हैं। तो इसको देखते हुए सबसे पहले उन्होंने सितंबर 2015 में जो राम नायक, आपको पता है उत्तर प्रदेश के गवर्नर थे उस समय, तो उनको यहां पर मर्सी प्लिया भेजा था, जिसको यहां पर कैंसिल कर दिया गया, रिजेक्ट कर दिया गवर्नर ने। और यहां पर बेसिकली मर्सी प्लिया में यह बोला गया कि उसका जो एक बेटा है ताज, उसके देखभाल के लिए, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए उसको उसकी सजा को माफ कर देना चाहिए, लेकिन यहां पर गवर्नर ने रिजेक्ट कर दिया। फाइनली अगस्त 2016 में अभी भी जो प्रेसिडेंट प्रणब मुखर्जी जी हैं वो प्रेसिडेंट बने हुए थे, आपको पता है, तो उनके mercy petition को भी प्रणब मुखर्जी जी रिजेक्ट कर देते हैं। और फाइनली जनवरी 2020 में फिर से मामला supreme court गया और supreme court के जो chief justice of India S A Bobde, उन्होंने यहां पर इस डेथ सेंटेंस को अपहेल्ड कर दिया कि यह डेथ सेंटेंस ठीक है।
और फाइनली जैसा कि मैंने आपको बताया कि आखिरी जो मर्सी प्लिया था वापस से जो आखिरी प्रेसिडेंट के पास था वो रिसेंटली यहां पर रिजेक्ट कर दिया गया है। अब एक और चीज मैं आपको बताता हूं कि यहां पर shabnam का क्या कहना है। यहां पर तो पुलिस ने जो भी कार्रवाई की इसके अकॉर्डिंगली ये हो गया। shabnam ने यहां पर सबसे पहले क्या कहा कि देखिए ये जो मृत्यु हुई है वो किसी गुंडे ने, हमारे यहां पर कुछ प्रॉपर्टी डिस्प्यूट चल रहा था, बाहर से कुछ गुंडे आए और उन्होंने सभी मेंबर्स को हमारे मार दिया और यहां पर सबसे पहले उन्होंने ही पुलिस को इसके बारे में बताया, ये सारी खबरें दी, उनका ये कहना है। लेकिन आगे चलकर क्या हुआ, धीरे धीरे जो दोनों कपल थे सलीम और shabnam, दोनों एक दूसरे के खिलाफ हो गए। जैसे जैसे मामला आगे बढ़ता गया दोनों एक दूसरे के खिलाफ हो गए। तो यहां पर shabnam का बयान अब क्या आया, shabnam का यह कहना था कि जो सलीम है वो उसके घर में एंटर किया जब shabnam सो रही थी, तो बाकी के फैमिली मेंबर्स को सलीम ने मार दिया और मुझे पता भी नहीं चला। और सलीम का क्या कहना था, सलीम का यह कहना था कि मुझे कॉल करके shabnam ने बुलाया और जब मैं घर पहुंचा तो मैंने देखा कि shabnam ने सभी फैमिली मेंबर्स को मार दिया है। मतलब एक दूसरे के वो दोनों अगेंस्ट हो गए थे आगे चलकर। लेकिन आगे चलकर जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब प्रोसिक्यूशन होता है, जो सबूत मिलते हैं उसके अकॉर्डिंगली पता चल गया कि नहीं, दोनों की मिली भगत थी और दोनों ने ही बहुत ही गलत तरीके से अपने ही फैमिली मेंबर्स की हत्या कर ली। हाँ बिल्कुल ये बात आप कह सकते हो कि दोनों में प्यार था, सब कुछ ठीक है। यहां पर जो एक सेंटेंस आता है ना, everything is fair in love and war, उसमें भी कुछ ना कुछ लिमिट होती है, आप ऐसा नहीं है कि कुछ भी कर पाओगे। तो यहां पर यह डेफिनेटली एक गलत चीज था जिसको लेकर हमें लगता है कि यहां पर मौत की सजा होनी चाहिए। लेकिन यहां पर अब क्या होता है, सात साल के बाद 2015 में यहां पर आप देख सकते हो बेसिकली क्या होता है कि जब कोई बच्चा होता है सात साल के नीचे का तो वो अपनी मां के साथ जेल के अंदर ही रह सकता है। लेकिन जैसे वो सात साल का हो जाएगा उसको गवर्नमेंट या फिर किसी के देखभाल में छोड़ दिया जाता है, बाकी कोई रिश्तेदार है अगर उसको लेना चाहता है। तो यहां पर क्या होता है कि जो ताज है, अभी अभी समय अगर आप देखोगे बारह साल का है वो, तो सब shabnam का कॉलेज का फ्रेंड था उस्मान सैफी और उसकी वाइफ है एक जो है, दोनों आपस में जो है उस ताज को संभालते हैं, उसको साथ में रखते हैं। और इसी को देखते हुए यहां पर जो ताज है उसका बयान अभी एटीन्थ ऑफ फरवरी को आया कि उसकी मां को यहां पर बचा लिया जाए। अब लेट्स सी कि क्या होता है, बट बहुत ही दुखद वाली चीजें हैं जो भी मैंने आपको यहां पर अभी बताया। I hope कि इसके बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। लेकिन एक और चीज है, आपके मन में सवाल आना चाहिए, क्या कोई कोई और भी वुमेन है जिसके ऊपर डेथ पेनल्टी की सजा सुनाई गई है? बिल्कुल सुनाई गई है। 2016 का रिपोर्ट यहां पर बताता है कि हमारे देश के अंदर इस समय 12 महिलाएं ऐसी हैं जो कि डेथ रो पर हैं, जिनको डेथ की सजा सुनाई गई है, लेकिन अभी तक किसी को हैंग नहीं किया गया है। एक और केस था 1990 से लेकर छियानवे के बीच में, यहां पर दो सिस्टर्स थी, उन्होंने यहां पर बहुत सारे बच्चों की किडनैपिंग की और उनकी हत्या कर दी। तो इस तरह का मामला भी आया था और उनके भी mercy petition को यहां पर प्लिया को रिजेक्ट कर दिया गया है प्रेसिडेंट के द्वारा। लेट्स सी कि इसमें क्या होता है। बट जो shabnam वाला मामला है वो आप समझ सकते हैं कि यहां पर अगर इसके ऊपर माफ नहीं करता है प्रेसिडेंट, अगर रोका नहीं जाता है तो she will become the first women in independent India to be hanged. तो आई होप कि इसके बारे में जितनी भी जानकारी थी वो मैंने आपको दे दिया है। साथ में यहां पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन है related to fundamental rights, and let me tell you कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान से पढ़िएगा। अगर आपने अच्छे से पढ़ा है Static पार्ट पॉलिटी का तभी आप आई एम श्योर कि आप ये कर पाओगे, otherwise it is very difficult. Let's try to answer this question. और इसका जो राइट आंसर है मैं हमेशा की तरह अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। इनफैक्ट अगर जहां पर एक्सप्लेनेशन रिक्वायर्ड होता है वो मैं टेलीग्राम पर ही डाल देता हूं, आपने देखा होगा मैं कई सारे एमसीक्यूज डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.